नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का Education Key eighty six में। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए for the latest job update और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से एक पुरानी वैकेंसीज का अपडेट देने जा रहे हैं, जो कि अगर आप लोगों ने इस फॉर्म को नहीं भरा है तो आपको मैं बता दूं कि इसका लास्ट डेट दस जनवरी रखा गया था, अब इसको extend कर दिया गया है। मैं आपको इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी दिखाऊंगा कि कहां पे सारी चीज़ें देख सकते हैं जाके। और अगर अभी तक आप लोगों ने आवेदन नहीं किया है तो आवेदन कर लीजिए, क्योंकि ये दसवीं कक्षा पास के छात्रों के लिए अच्छा और बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है। इस फॉर्म को आवेदन जरूर करना चाहिए आपको। तो हम बात कर रहे हैं दोस्तों यहाँ पे कृषि अनुसंधान संस्थान की। जी हम भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान की बात कर रहे हैं, जो कि वैकेंसी निकाली गई है। ये आई सी ए आर डिपार्टमेंट की तरफ से टोटल नोटिफिकेशन अपडेट किया गया है। एक बार मैं फिर से इसका eligibility criteria, age criteria, fees क्या लगेगा, इन सब के बारे में आपको अप टू डेट कर देता हूं इस नोटिफिकेशन के माध्यम से, और डेट भी क्लियर कर दूंगा कि कब तक का लास्ट डेट दे दिया गया है आप लोगों को। तो आवेदन करने के लिए देरी ना करें। और हाँ, जो भी छात्र यहाँ पे बिहार बी पी एस सी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी कुछ अपडेट है। ये अपडेट लेकर आया हूँ दोस्तों अनअकैडमी की तरफ से ये अपडेट है। अगर आप लोग अनअकैडमी के इस प्लेटफॉर्म पे अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं तो जल्द से जल्द इसके एप्लीकेशन को डाउनलोड करें और जल्द से जल्द आप यहाँ पे सब्सक्राइब करके इसका सब्सक्रिप्शन भी ले लें, क्योंकि अगर आप बिहार दरोगा और बिहार बी पी एस सी की परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए अपॉर्चुनिटी बेहतरीन है। और ख़ासकर जो भी छात्र यहाँ पे मेंस के लिए इस जो राइट जो उत्तर लेखन सीखना चाहते हैं और बेहतरीन शिक्षकों के द्वारा जो कि आप लोगों के लिए ही अपडेट किया जा रहा है, तो आप लोग इसका सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं। सब्सक्रिप्शन लेते समय एक बात का ध्यान ज़रूर रखेंगे आप लोग, एक रेफरल कोड दिया जा रहा है आप लोगों को यहाँ से, जो कि उसको यूज़ करना है आपको। यह रेफरल कोड है Jitendra ten, J double E T E N D R A ten one zero ten, ठीक है। तो इस रेफरल कोड को यूज़ कीजिएगा तो आपके इस जो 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 आपका यहाँ पे पेमेंट लग रहा है यहाँ पे कोर्स परचेज करने के लिए, सीधा आपको यहाँ पे रेफरेंस मिल जाएगा दस परसेंट का। तो जल्दी करें, देर ना करें, याद रखेंगे J double E T E N D R A ten, ठीक है। तो चलते हैं अब नोटिफिकेशन की तरफ दोस्तों यहाँ से। तो हम हैं दोस्तों यहाँ पे भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान यानी कि इसके ऑफिशियल website पे, जहाँ पे इसके बारे में सारी डिटेल जो है आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। ये जो लेटेस्ट न्यूज़ है यहाँ पे जो अपडेट किया जा रहा है, या फिर आप रिक्रूटमेंट वाले सेल पे जाएंगे तो यहाँ से भी आपको अपडेट मिल जाएगा देखने को। लेकिन जो Date Extend किया गया है दोस्तों वो यहीं पे लिख दिया गया है कि जो एक्सटेंशन ऑफ डेट है, जी हाँ, last date for the submission of recruitment application till twenty of January twenty twenty two, यानी कि आप लोगों को यहाँ पे बीस जनवरी तक आवेदन करने का अवसर दे दिया गया है। अब इसका जो नोटिफिकेशन था कुछ इस तरह से है, जो कि अठारह जन दिसंबर को अपडेट किया गया था दिसंबर में, और यहाँ पे जो है डेट रखा गया था आपका दस जनवरी, जो कि इस डेट को extend कर दिया गया है। और यहाँ से आप लोग अब आवेदन कर सकते हैं। क्योंकि देखिए जो ये जो वैकेंसी है इसके लिए आपको यहाँ पे जो है सी बी टी टेस्ट से गुजरना होगा, यानी कि एक आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। और ये जो हो सकता है कि बहुत सारे छात्र अगर फॉर्म भरते हैं तो बहुत सारे फॉर्म भरने के चलते दो या तीन, चार या पाँच पालियों में भी इसका परीक्षा हो सकता है शिफ्ट में। तो जब शिफ्ट में परीक्षाएं होंगी तो इसके लिए नॉर्मलाइजेशन भी किया जाएगा। तो ये बात मैंने आपको लास्ट टाइम नहीं बताया था, पर ध्यान से देख लीजिएगा इसको। टोटल छह सौ इकतालीस पदों की वैकेंसी है। तो अगर आप लोग आवेदन करना चाहते हैं तो आवेदन ज़रूर कर लीजिएगा। किसी भी राज्य से हैं आप आवेदन कर सकते हैं। As per the general category यहाँ पे आपको दो सौ छियासी पोस्ट मिल रहे हैं। अदर कैटेगरी में भी यहाँ पे सीट डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है, आप लोग इसको चेक कर लीजिएगा जिस कैटेगरी से आप लोग बिलोंग करते हैं। दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करें जो इसेंशियल क्वालिफिकेशन है, यानी कि आपका जो इसके लिए जो इसेंशियल यानी कि आपका मैट्रिकुलेशन होना ज़रूरी है, पास वो भी है ना, कि अगर आप पास हैं मैट्रिकुलेशन तो ही आवेदन करेंगे। और जो भी आपका सी जी पी ए या परसेंटेज जो भी आपका यूनिवर्सिटी आपको मार्क्स दिया है उसके अनुसार आपका कंप्लीट सिक्सटी परसेंट होना चाहिए। अगर सिक्सटी परसेंट से पॉइंट वन परसेंट भी आपका अगर नंबर कम है तो आप एलिजिबल लायक नहीं है, यहाँ पे आप एलिजिबल मत, आप यहाँ पे अप्लाई मत कीजिएगा, ठीक है। तो ये है एक बड़ा अपडेट यहाँ से दोस्तों, और ये सभी कैंडिडेट को बताया जा रहा है दोस्तों कि Service of India Council Agriculture Research of Government of Service whether at the permanent temporary capacity की तरफ से ये नोटिफिकेशन आउट किया गया है for the employee of the probation, यानी कि ये जो प्रोबेशन पीरियड तक ये इनको एम्प्लॉय के रूप में रखा जाएगा और फिर इसको परमानेंट जॉब भी दिया जाएगा छात्रों को। तो आपको मैं बता दूं कि ये जो वैकेंसी है भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान से निकाली गई है, लेकिन आपको ये सी बी टी देने के लिए यहाँ पे एक आपको फीस पेमेंट भी करना होगा। तो फीस कितना लग रहा है तो वो मैं आपको आगे दिखलाना चाहूँगा, है ना। तो यहाँ पे एज क्राइटेरिया की पहले बात कर लेते हैं। एज क्राइटेरिया यहाँ पे है आपका तीस साल तक, ध्यान से देख लीजिएगा यहाँ पे थर्टी ईयर और मिनिमम आपका अठारह साल तक है, यानी कि अठारह से तीस साल तक का एज क्राइटेरिया आपका होना चाहिए दोस्तों, ध्यान में रखिएगा। तो यहाँ पे जो कैटेगरी में है छात्र उनको as per the government rule यहाँ पे उनको रिलैक्सेशन भी मिलेगा। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के छात्रों को भी यहाँ पे जो भी रिलैक्सेशन दिया गया है, यानी कि आपका जो फैमिली इनकम आठ लाख से कम है तो आप इसका फ़ायदा ज़रूर मिलेगा आपको। यहाँ पे ये बातें यहाँ पे कही गई है, ये सारी चीज़ें, ओके।
यहाँ पे दोस्तों आपको बता दें कि जो भी छात्र इसके लिए आवेदन करेंगे उनको एक टेस्ट से गुजरना होगा और सी बी टी टेस्ट होगा वो, जिसके लिए कि आपसे फीस लिया जा रहा है। जहाँ पे आप देख सकते हैं जनरल, ओ बी सी और एन सी एल कैटेगरी और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के छात्रों के लिए सात सौ रुपये फीस रखा गया है, इसमें कि तीन सौ रजिस्ट्रेशन फीस है और टोटल मिला के ये दोस्तों एक हज़ार रुपये आपसे चार्ज लिए जाएंगे। विद जी एस टी भी लगेगा यहाँ पे, तो वो भी जोड़ लीजिएगा। और जो वुमेन कैटेगरी और S C S T category में है, पी डब्ल्यू डी कैटेगरी में है, उनसे यहाँ पे तीन सौ रुपये और प्लस में जो भी उनका जी एस टी चार्ज लगेगा वो जोड़ लीजिएगा, वही फीस लगेगा। तो फीस थोड़ा सा महंगा है जनरल कैटेगरी के छात्रों के लिए। तो आवेदन कैसे करना है, मैंने आपको लिंक दे रखा है पिछली वीडियो में, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप लोग वहां से भी जाके इसको देख सकते हैं। ठीक है, सी बी टी एग्जाम होगा और उसी के आधार पे आपका जो है चयन किया जाएगा, मेरिट बनेगा उसी के आधार पे। ठीक है, और ध्यान में रखिएगा जो भी आपका ओरिजिनल सर्टिफिकेट है टेंथ का, उसको आप ज़रूर लगाएंगे। अप्लाई कैसे करना है तो ये लिंक दिया हुआ है करियर वाले सेक्शन पे, सीधे आप जाके वहाँ से अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। स्टेप बाय स्टेप पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है, फिर आपको अपने एप्लीकेशन फॉर्म भरना है। एक लॉगिन आईडी के लिए ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर आपके पास होना ज़रूरी है, और फोटो और सिग्नेचर का भी यहाँ पे रिसाइजिंग दे दिया गया है, वो आप चेक कर सकते हैं। ओके, यहाँ पे फॉर्म भरने से पहले थोड़ा सा इंस्ट्रक्शन दिया गया है जो कि पढ़ लीजिएगा, जैसे कि candidates are required to keep ready following relevant information documents, उनके पास होना चाहिए इस फॉर्म को अगर आप भर रहे हैं तो। तो नोटिफिकेशन फॉर the technician का पोस्ट है यहाँ पे दोस्तों, तो टी वन एग्जामिनेशन होगा यहाँ पे। नेम आपका जो है सर्टिफिकेट के आधार पे वो भरेंगे जब आप फॉर्म भरेंगे तो। फादर्स नेम जो दिया गया है वही, स्पेलिंग मिस्टेक मत कीजिएगा। मदर्स नेम भी यहाँ पे अगर दिया जाएगा तो जरूर दीजिएगा। जिस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं उस कैटेगरी को आप लोग वहाँ पे मेंशन कर दीजिएगा और उसका सर्टिफिकेट लगेगा। पी डब्ल्यू डी से आते हैं तो उसका सर्टिफिकेट लगेगा। एक सर्विसमैन है तो उसका सर्टिफिकेट ज़रूर लगेगा। सर्विस डिफेंस से आते हैं या कंप्लीट एड्रेस फॉर करस्पॉन्डेंस जो भी है आपका, वो सारे सर्टिफिकेट लगेंगे, है ना। कंप्लीट परमानेंट एड्रेस भी आपका लगेगा यहाँ पे। और मैट्रिकुलेशन या फिर उसके इक्विवेलेंट जो भी आपने कोर्स किया है उसका क्वालिफिकेशन डिटेल यहाँ पे लगेगा। फोटो का जो है पीडीएफ के फॉर्मेट में उसको अपलोड करना होगा। सिटीज़ प्रेफर टू एग्जामिनेशन, जो भी आपको सेंटर्स देने हैं वो आप खुद प्रेफर करेंगे, जो कि एक्सेंचर टू में आपको उसका अपडेट दिया गया, मैं अभी नीचे दिखलाऊंगा। और आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं नेट बैंकिंग के जरिए। तो वैलिड है दोस्तों आपका ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर, तो आवेदन ज़रूर कर लीजिएगा यहाँ पे। फोटो और सिग्नेचर का साइज़ भी एक्सेंचर टेन और सिक्स में दिया गया है, तो वहाँ से ज़रूर आप लोग चेक कीजिएगा और फॉर्म भरने का प्रयास करेंगे। ओके, तो ये सारा डिटेल फॉर्म और से आपके फोटो और सिग्नेचर के यहाँ पे दे दिए गए हैं। सिग्नेचर का साइज़ देख सकते हैं यहाँ पे, और फोटो का जो है आपका साइज़ यहाँ पे मेंशन किया गया होगा।
ये देख सकते हैं ये साइज में पिक्सल में आपका होना चाहिए, पचास से अस्सी के बी का बीच में होना चाहिए फोटो, और जो सिग्नेचर है आपका दस से तीस के बी के बीच में होना चाहिए। तो आप फॉर्म भर सकते हैं आसानी से, आप खुद से रिसाइजिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये अपडेट है यहाँ से दोस्तों, फोटो सिग्नेचर और डेट को लेकर और फीस को लेकर भी मैंने आपको अपडेट किया यहाँ से। आई सी आर के इस रिक्रूटमेंट का जो नोटिफिकेशन दिया गया वो भी आपको बता दिया है। तो फिर भी अगर कोई आपका डाउट है तो यहाँ से आप आके इस नंबर पे, टोल फ्री नंबर है, यहाँ से आप बात कर सकते हैं मंडे टू सैटरडे शाम के छः बजे तक, तो आपको यहाँ से सॉल्यूशन ज़रूर बताया जाएगा। <clears throat> तो ये प्रोसेस था यहाँ से आवेदन करने का। दसवीं पास छात्र जो हैं इस फॉर्म को आवेदन करें। फिर भी आपको मैं बता दूं कि एक बार जब एग्ज़ाम होगा आपका तो नॉर्मलाइजेशन भी होगा इस एग्ज़ाम को लेकर। ये सारे प्रोसेस हैं, need for normalisation examination और नॉर्मलाइजेशन मेथड जो भी कि आपका बताया गया है, ये सारे डिटेल यहाँ से दी गई है। और ये जो फार्मूला है इस फार्मूले के आधार पर ही आपका नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा। तो ये आप लोग यहाँ से चेक कर सकते हैं कि कैसे नॉर्मलाइजेशन होता है यहाँ पे। ओके, तो ये सारा डिटेल था दोस्तों जो कि इस वीडियो के माध्यम से दिया गया था। अब नीचे जाएंगे तो ये जो है स्टेट वाइज वैकेंसी है, एक्चुअली आपको मैं पहले भी बताया था। और ये इस जिस जिस पे ब्लू है, मतलब यहाँ पे जो दिए गए हैं इन सभी सेक्शन में आपको यह रिक्रूटमेंट है। और यहाँ पे जो सेंटर्स हैं वो सिटीज़ के आप लोग चेक कर सकते हैं, यहाँ पे जो दिए गए हैं ये इन सभी सिटीज़ में आपका सेंटर्स हो सकता है। तो आप लोग भी अगर आवेदन करना चाहते हैं तो ज़रूर आवेदन कीजिएगा। जी हाँ, अच्छी नौकरी है कृषि विभाग की और स्टार्टिंग नौकरी अच्छी है, जी हाँ बहुत ही अच्छी है, तो आप लोग ज़रूर आवेदन कीजिएगा। और ये इसका एग्ज़ाम पैटर्न है, देख सकते हैं डेढ़ घंटे का पेपर होगा आपका, जी के, मैथ, साइंस और सोशल साइंस, यानी कि जी के जी एस से रिलेटेड और मैथ और जनरल नॉलेज यानी कि हो सकता है कि करंट अफेयर से भी रिलेटेड ये सारी चीज़ें पूछी जाएंगी। ये आपका सिलेबस यहाँ पे मेंशन किया गया है, इन सभी का आप लोग चेक कर सकते हैं यहाँ से आके। जी हाँ, जनरल नॉलेज में क्या पूछा जाएगा, मैथमेटिक्स में क्या क्या पूछा जाएगा, साइंस में क्या पूछा जाएगा और सोशल साइंस में क्या क्या पूछा जाएगा, तो ये आप लोग देख सकते हैं यहाँ से सिलेबस इसका। ओके, फिर भी आपका कोई डाउट है तो आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा। तो बीस तारीख हो गया है Date Extend होने का यहाँ पे आवेदन करने का, तो आप लोग टेक्नीशियन टी वन पोस्ट के लिए ज़रूर से ज़रूर आवेदन कर लें। और अनअकैडमी को आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, सब्सक्रिप्शन ज़रूर ले लीजिएगा और कोड यूज़ कर लीजिएगा Jitendra ten, J double E T E N D R A one zero. Okay, धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।